दोनों ही कप्तान और मैच रेफरी मैदान के बीचों बीच एड्ड्स की मांग लेके निकला टेल्स कोई खराक टॉस नहीं ता हारने के लिए इससे हम जबर्दस्त मैच की काम ना करेंगे फिलाडी जो अपने टीमों के लिए खेलेंगे खूबसूरा दिन प्रुकेट के लिए चलिए इसी के साथ अमपायर के इनके साथ मैदान फिल्डिंग टीम ने कमर कसली है और तयार है दर्शकों के हर शोल लास के बीच आ रहे है सलामी बल्लेबाज बल्लेबाज पवेलेन की ओर जाते हुए हताश, निराश, उदास कुणा शोट लगाया उमचा भी था, लंबा भी था, पवल्लेबाज बीच आ बीच से था यह शोट गया हवा में और गैप में भी गया क्या अच्छा मुठ शोट लगाया है ऐसी शोट की अवास सुबही मन मंतर मुख दोज अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी अच्छा शोट खेला सिंगल के लिए अच्छा गैप निकाला यह गेम को लगता है मारने के लिए बनी थी और भाईया यह भी कहाँ छोड़ने वाले थे यह लगाया दाबर दोर शोट यह पारी इनका ज़रूर मनोबल उपर करेगी यह चौट गया हवा में और गैप में भी गया पहली पारी की समापती लक्षय सामने है और सलामी बल्ले बास पवेलेन की ओर जाते हुए रनों का पीछा करने की पूरी तैयारी हम आपके सामने फिर से हाजरे एक इनिंग्स ब्रेक के बाद लक्षय तैय है और फिल्डिंग टीम को शुरुआती जटके चाहिए इस खेल में पलणा कहीं भी जा सकता है इस कड़े मुकाबले के लिए हम तयार हैं विक्टे जोली में रखना महत्वपूर सटीक रखनी होगी जोगी उन्ना शॉट छे रंग के लिए यह शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया अजा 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 तम शॉट मारा चार रंग के लिए बीट बार्ट भया हवा हमें और गैपने भी गया चटेरा भी जगा बनातु है बल्ले का पूरा मूठ भोला और चारण के लिए जड़ दिया स्पीर को लाया गया अटैक में देखते हैं इस पिछ से कितना लाब उठाते हैं दाइरे के बाहर रख सकती है बल्ले बाज ने इस गेम तो पड़ा भी और जड़ा भी लगाया चक्का चलिए देखते हैं अना स्ट्रो टन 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 बल्ले के बीचो बीच ये लगा भाई शोड खूपसूरती से लगाया यहां तो नाग के नीचे से एक रंग चुरा लिए बास बल्ले बास हमेशा रंग चुराने के लिए तयार रहते हैं दोनों ही खेमों के प्लेयर आपस में एक बुसरे का हाथ मिलाते हुए और ड्रेसिंग रूम कि तरफ जाते हुए एक बहुत अच्छा ख्रिक्ट का मुझारा देखने को मिला जो की नीचो मोक्या Let's congratulate our man of the match and catch him for a few words I felt I was in top form today and I'm really glad I could contribute towards the team